हम थोड़ा आगे बढ़े हैं, सर्दी, खासी, जुकाम, ये तीनों एकी फैमिली की डिसीज है और इनकी मेडिसिन भी लगबग एकी है क्या-क्या मेडिसिन है इसके लिए अपने रसोई में सबसे अच्छी मेडिसिन है अपने रसोई में अदरक अदरक कोई दूसरे नाम में सोंट कहते है अदरक सूख जाता है तो सोंट हो जाता है अदरक सूख जाता है तो सोंट हो जाता है तो अदरक या सोंट इसकी बेस्ट मेडिसिन है दूसरी बेस्ट मेडिसिन है वो हल्दी है तीसरी बेस्ट मेडिसिन सर्दी खासी जुकाम की चूना है चौथी बेस्ट मेडिसिन सर्दी खासी जुकाम की किश्मिश है पाच भी मेडिसिन सर्दी खासी जुकाम की दाल चीनी है किश्मिश मुनक्का अलग है किश्मिश अलग सबसे अच्छी दवा है अध्रक हैं दूसरी हल्दी है तीसरा चूना है चौथी दालचीनी है फिर किश्मिश है और इसमें आप मैथी दाना भी यूज़ कर सकते हैं इतनी दवाएं हमारे रसोई में हैं सर्दी खासी जुकाप के लिए और इसके साथ कुछ कॉम्प्लिमेंटरी मेडिसिन है जो में मेडिसिन के साथ मिक्स करके यूज़ करते हैं वो है काली मिर्च तुलसी का पत्ता यह कॉम्प्लिमेंटरी में मेडिसिन है अध्रक में मेडिसिन है दालचीनी में मेडिसिन है मैधी दाना में मेडिसिन है चुना उसके साथ कॉम्प्ल डाल जी ने, काली मिर्ची अब इनको यूज कैसे करना है यूज करने का तरीका अधरक है उसका रस निकाल लीजे अधरक रस को निकाल लीजे और इसमें थोड़ा शहद मिलाके हल्का गरम करके पी लीजे ये एक तरीका दूसरा तरीका है अधरक का रस निकाल लीजे उसमें तुलसी का रस मिला लीजे और हल्का गरम करके शहद मिलाके ले लीजे वो दूसरा तरीका गरम करने के बाद ही शहद मिलता है शहद मिलाके कोई चीज गरम नहीं कर सकते अगर शहद नहीं है तो गुड़ ले लीजे गोड़ भी चलेगा अब दोज कितना लेना है एक बार में एक चमच से जाज़ा नहीं सम बिलाकर एक चमच अब आप खुद डिसाइड कर लेना सम बिलाकर एक चमच अद्रक का रस तुलसी का रस और शहत तीनों मिलाकर एक चमच सुबह सुबह ले लिजे खाली पेट बहुत अच्छा है एक बार दुपहर को भी ले सकते हैं पर शांग को यह तीन बार ली जा सकते हैं दिन में संदिखासी जुकाम के लिए कुछ बढ़ा रहे ता है कि पूरे दिन चुझलाहट रही होगी तो उसमें बीपी नहीं बढ़ा होगा बीपी नहीं बढ़ाता है यह दूद में मिलाके जो हजारों साल से इस देश में इस्तेमाल होगा दूद में मिलाके और मिलाके इसको बॉइल करना पड़ता है दूद को फिर उसका असर आता है दूसरा तरीका है कि अगर दूद उपलग नहीं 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 मन डाले बिना बोल के खाने क कोशश करिये हो जाए तो अच्छा बिलकुल ना जाए तो देख लीजिए थोड़ा बहुत अगर किसी कारण से दूद नहीं ले सकते या दूद उपलग नहीं तो पानी में भी वाइल किया जाता है हल्दी को और लिया जा सकता है तो सर्दी खांसी जुकाम में हल्दी है पानी में ले सकते हैं और हैं जी मात्रा हमेशा चौथाई चमच सर्दी खांसी जुकाम को इससे जादा है कची हल्दी मिल जा तो और भी अच्छा चोटे टुकड़े करके दूब में वाल कर लीजे उसा और इसी हल्दी को और इक बीमारी में इस्तेमाल कर सकते हैं आप टॉंसलाइटिस यह बच्चों की जो वीमारी है ना टॉंसल उसमें इसको इस्तेमाल कर सकते हैं टॉंसलाइटिस बेस्ट मेडिसिन है यह टॉंसलाइटिस की टॉंसलाइटिस में अभी अक्सर क्या होता है जब भी बच्छे को होगा आप डॉक्टर के पास जाए इमीडियेट कहेगा ऑपरेशन करा तो काट के निकाल के एक ही मिनिट लगता उसको यह करा दो काट के निकाल दो ऐसे समस्ता है यह भालती दे दिया बगवान ने आजकल के एक तो डॉक्टर माताओं को बोलते हैं कि अपना गरभाश काट के निकलवा दो और यह दूसरा टॉंसलाइटिस के लिए बोलते हैं यह दोनों ही अगर आपने निकलवा दिये तो फिर भगवान भी आपकी मदद नहीं कर सकता यह जान दो एक बार बच्चे का टॉंसलाइटिस का अपने ऑपरेशन करा दिया और कट के निकल गया फिर जिंदगी बार उसको ना कोई दवा काम आएगी उसको उस तकलीफ के साथ ही जिंदा रहना पड़े इसलिए यह गलती कभी पर भी मत करी अपने बच्चों कसे हाँ मैं बता रहा तो टॉंसलाइटिस के case में भी इसी हल्दी को इस्तेमल करीए बस तरीका उसका इतना ही है कि टॉंसलाइटिस अगर बहुत ज़ादा chronic है मानि बहुत पुराना हो गया है तो हल्दी को सीधा इस्तिमाल करना है ना कि एक हफ़ते में तीन दिन भी आपने कर दिया तो चौते दिन से उस बच्चे के टॉंसिल हवेशा बिलिठी बजा इतना इफेक्टिव अगर टॉंसिलाइटिस क्रोनिक है तो एक्यूट है माने हाल फिलाल में हुआ है पंदर वीज दिन महिना दो महिना तो आप उसी तरह से दूद में लीजिए इसको या पानी में लीजिए बच्चे डूत अच्छे चल जाएगा पानी नहीं पीना है वो लार के साथ अंदर जाएगा पानी उनको घंटे पर तक नहीं देना और इसमें थोड़ा एक और दूसरी मिमारी इसी से जुड़ी थ्रोट इंफेक्शन गले में खराश हो गई और गले में किसी तरह का इंफेक्शन है गला बैट गया है तकलीफ ऐसी है पानी भी पीने के तकलीफ हो रही है आपकी लार में गलने में भी तकलीफ हो रही है इस तरह का इंफेक्शन है आवाज भारी हो गई है यह सब के लिए यही हल्दी इस्तेमाल करना है दूद में घ गी के साद कि Хल्दी दूद और घी कि हमनद का इसनगर है कि एक गिलास दूद रहेगा चौदाई चमुट रहेगी चंबच हल्दी रहेगा यह इनुट विक्सत्र करके व्यक करना व्यक्रकर को गरम-गरchaaj की तरह सखें शाम कोई कापी है एक पार है जी फिर से रिपीट करता हूं एक किलास दूद चौधाई चम्मच घलनी एक चम्मच घी घी माने कायता इसको एक दूसरे में मिला के खुब बॉई करिये और इतना गरम हो चाय जैसा और चुस्कियां लेके पीना सिफ करके नहीं लुक्सान तो कुछ भी अच्छा बला भी पी सकता है बस मात्रा हलनी की थोड़ी कम कर दीजा है जी शुगर माने चीनी में चीनी को तो विदा कर दीजा थोड़ा गुड़ गुड़ ले लिया तो चलेगा चीनी तो छोड़ी दी तो भी निकल जाएगा थोड़े दिल लगातार लेना पुड़ेगा पांचे दिन उसमें निकल जाएगा और जुकाम के लिए मैं और एक दवा बता चुका हूं जो पहले से आपको मालू मैं चूना चूने को इसी तरह से जैसे बताया हुआ है आप यूज कर लीजे तो कर दो कि दुका हुआ हुआ है